तो मेरे स्ट्राइब करने से पहले अगर ये चैनल अंवी दिश्वाप पर नीम होतों तो सब्सक्राइब कर दे ताकिगे अपको मिल पर है इसका निगापने चैनल पर कुछ इस तरह का इंटरफेश होगा इस पर जाट करना हमें तॉम कोई तॉम कोई यह कोई को प्रजक्त है वेलकम तॉम कोई ब्रिंगिंग दी बेस्ट ओफ मीम टोकन विद एनेफ्टी पी टुई गेम में अटावर्स ट्राइटीज एंद प्रेजरी यूस्ट वार्बाइब बैस एंड टू इन वेस्ट इन विक रिप्टो शेक चूज अपने वाल के बाद आपको सामने इस तरह का इंटरफेश होगा बस आपको करना क्या होगा आपने इंडर्स्टेंट करके इस पर करके इंपॉर्ट कर जाना आएगा पॉर्ट करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं चौभी सोर में इसको कितनी हो पुई है और इस दर गली करने के लाइन के बाद अपने शो करें आप के इसको यॵर्ण कर सकते हैं धस्युकों की तरफ यहां पर आप लिंक्स नहीं है यह सब नहीं से ज़िएँ कर सकते हैं 1st October 2022 में launching website and social media, 2nd October को ये marketing, 2nd quarter, 1st quarter 2022 launching, 2nd quarter 2022 marketing, we have 4% tax that will be 2% for marketing, 3rd quarter 2022 submission on CMC, CG, congarking and others. आगे आपसको खुदी डाट कर सकते हैं, इसके बाद join our friendly community and become a member of the team, all holders are encouraged to get on board and assist, spread and the news about the project, the coin will compete with any of the top token on the market because to the strength of our dedicated team and loyal investors, let's get start. इसके बाद आगे आपि यह पर इए ऑनोट चैनल आपी तो का देख सकते हैं अर आपकी यहां पर इसको को तेक्ट क कर सकते हैं, तोकर नेम S靠 क कर सकते हैं अपने दिपोजित ब्न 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 भाक्षेसिट वाल्टेश ब्न बंब और देशेट वाल्ट कॉरेसे आपटेश्टे पार बाओं अगेंविन यूद्न कर सकते हैं इमिल आड्रेस है एपने लिन दिया हुआ है यहां पर हमने आपको इसके रोड में बता दिया है और हम आपको इसका बाइट पर दिखा देंगे वर्ट पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके सामें इस तरह का इंटरफेश होगा आपके सामें कुछ इस तरह का इंटरफेश होगा यहां पर टॉम कोईं इंट्रोड और विडियो को पसंद दिते हैं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और देंगे बेल को तुमारा मत भूलें मिलते हैं अपने नए वीडियो को साथ जो ऐसे इस्ट्राइस होने वाली आपना किया रखेगा